नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? I hope so आप सब लोग स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो चलिए आज मैं हाजिर हूं आप लोगों के सामने एक नया टॉपिक लेकर जिसका नाम है Quasistatic Process. Quasistatic Process को लेकर लोगों के मन में बहुत अलग अलग धारणाएं हैं। That means अलग अलग तरीके से लोग सोचते हैं, लेकिन एग्जैक्टली Quasistatic Process क्या होती है, ये किस प्रोसेस को हम लोग क्वासिस्टैटिक बोलेंगे, वो मैं आज आपको इस वीडियो में डिस्कस करने वाला हूं। ये वीडियो नॉलेज के लिए तो that means important है ही है, और जो लोग कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए भी इम्पोर्टेंट है। क्यों? क्योंकि बेटा ये दो स्टेटमेंट आपके सामने आ जाती है और इन दोनों स्टेटमेंट में आप लोगों ने देखे होंगे कि जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस हैं वो इन दोनों स्टेटमेंट से पूछे जाते हैं। तो कुछ कुछ आप लोगों को समझ में आ रहा होगा कि हाँ सर इस टाइप के हम लोगों ने क्वेश्चन देखे हैं, तो वेरी इंपॉर्टेंट है एक बात। दूसरी बात that means हम लोग यहाँ पर फील करेंगे Quasistatic Process को with the help of both diagram. आप खुद से अपने मुंह से बोलेंगे कि सर ये क्वासिस्टैटिक होगी, ये नॉन क्वासिस्टैटिक होगी, राइट। एक हम लोग यहाँ पर बात कर लेते हैं कि हम लोगों ने सुना कि सर बोला जाता है कि जो प्रोसेस रिवर्सिबल होती है वो Quasistatic Process होती है, राइट। तो रिवर्सिबल प्रोसेस है, यानी रिवर्सिबल मींस क्वासिस्टैटिक। ऐसा क्यों बोला गया, ये भी हम लोग यहाँ पर देखेंगे। तो वीडियो में एंड तक बने रहिएगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक एंड शेयर जरूर करें और अपने दोस्तों के साथ सब्सक्राइब भी चैनल को करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं Quasistatic Process. तो Quasistatic Process को स्टार्ट करने से पहले मैं आप लोगों से सिंपली एक चीज जानना चाहता हूं, what do you mean by process? Process क्या होता है? तो जैसे ही मैं आप लोगों को बोलूंगा कि प्रोसेस क्या होगा तो आप मुझे बोलोगे कि बोला sir any change of state, any change of state is known as process. अब बात ये आ गई कि sir what do you mean by the state? तो आप कहोगे कि सर मैं आपसे पूछूं बेटा स्टेट क्या होता है, तो आप मुझे बोलोगे कि बोला sir condition of the system is known as state of the system. ठीक है, लाइक एग्जांपल के तौर पर हम लोग समझते हैं। सपोज that मैं आप लोगों को बोलूं सर मेरे पास क्या है, कॉफी है, और कॉफी कैसी होती है, हॉट कॉफी होगी। ऑब्वियसली बात है ठंडी कॉफी आपको कोई सर्व भी नहीं करेगा। तो ये एक हॉट कॉफी है। जब ये हॉट कॉफी है तो इसका कुछ टेम्परेचर होगा, इसका कुछ प्रेशर होगा, इसका कुछ वॉल्यूम होगा, राइट होगा नहीं होगा? बोले सर हाँ। और होगा? तो बोला सर हाँ। तो अगर हम इसका टेम्परेचर हम लोग मानते हैं, प्रेशर वॉल्यूम को हम थोड़ा सा नेग्लेक्ट करके चलते हैं, हम लोग देखते हैं टेम्परेचर, जब ये गर्म है तो इसका कोई टेम्परेचर होगा, राइट। जब इसका टेम्परेचर है तो that means ये किसी स्टेट पर है। आपने टेम्परेचर बता दिया कि भाई इसका टेम्परेचर जो है that means it is what, it is 95 degree Celsius. तो आपने बताया, इसका मतलब आप बता रहे हो कि ये इस स्टेट पर है, राइट। तो आपने बोला कि सर हाँ इनिशियल स्टेट है, आपने बोल दिया कि हाँ ये इस स्टेट पे है, ठीक है, राइट। हम बात करें उसके बाद जैसे ही हम लोग इसको थोड़ी देर नहीं पीते हैं या हम अपनी टेबल पर ही छोड़ देते हैं तो थोड़ी देर बाद ये क्या हो जाती है, बोला सर ठंडी हो जाती है। ठंडी होने का मतलब हम लोग कहेंगे कि बोला sir there is a heat transfer from coffee to surrounding, right. तो थोड़ी देर बाद ये ठंडी होगी, that time जब उसका आप टेम्परेचर मेजर करोगे तो एग्जैक्टली आपको यही मिलेगा। बोला सर नहीं, हमको कम मिलेगा। तो that means मैं क्या कहूंगा, आपने बताया कि अब ये ठंडी होगी, ठंडी कैसे बताई आपने? बोला सर हमने उसका टेम्परेचर मेजर किया, तो हम लोग बोल देंगे वो उसका क्या हो जाएगा, बोला सर वो उसका फाइनल स्टेट हो जाएगा। तो condition of the system is known as state of the system. अब हम बात करें कि सर अब that means आप लोगों को पता है कि सर कॉफी ठंडी हुई तो कोई प्रोसेस हुई? बोला सर ऑब्वियस सी बात है प्रोसेस हुई। प्रोसेस में क्या हुआ सर, हीट ट्रांसफर हुई from hot high temperature to low temperature. तो अगर मुझे दिखाना है कि सर what is process, कि जो स्टेट है कैसे चेंज हुआ, तो मैं क्या करूंगा, इन दोनों को मीट कर दूंगा, इन दोनों को मीट कर दूंगा। जब इन दोनों को मीट कर दूंगा तो ये हमें क्या दिखा रही है, जो लाइन है येलो कलर की लाइन हमें क्या दिखा रही है, that means change of state. ये जो कॉफी है बोला सर वो इस तरीके से ठंडी हुई, तो इसको क्या बोलेंगे, ये आपके क्या कहलाएगी, बोला sir it is process, it is process. तो यही आप कहते हैं कि sir any change of state is known as process. Clear है। अब बात आती है कि सर जो प्रोसेस होती है वो कितने टाइप की होती है। तो आप लोगों ने जनरली सुनी होगी कि sir process are of two type. एक हमारी प्रोसेस होगी, बोला sir that mean there is a reversible process, और एक मेरे पास होगी इरिवर्सिबल प्रोसेस, राइट मेरे बच्चे, ठीक है। अब मैं यहां पर आपको डिफाइन नहीं करूंगा कि क्या रिवर्सिबल प्रोसेस होती है और कौन सी इरिवर्सिबल बोलेंगे, क्योंकि मैं सोच रहा हूं कि मैं बोलता हूं कि भाई you very well known about reversible and irreversible. आप बहुत अच्छे से <coughs> आप बहुत अच्छे से जानते हैं कि किसको हम रिवर्सिबल बोलते हैं, किसको हम इरिवर्सिबल बोलते हैं। लेकिन छोटा सा मैं आप लोगों से एक बार देख लेता हूं कि सर रिवर्सिबल प्रोसेस वो प्रोसेस होती है कि जिस पाथ से आई उसी पाथ से वापस चली गई बिना सिस्टम और सराउंडिंग को अफेक्ट किए बगैर, उसको हम बोलेंगे रिवर्सिबल। और अगर जिस प्रोसेस, that means ऐसी प्रोसेस जो रिवर्स ना हो, यानी अफेक्ट करे या तो सिस्टम को करे या सराउंडिंग को करे, अगर इतना सा भी फर्क पड़ रहा है सिस्टम में या सराउंडिंग में, उस प्रोसेस को हम इरिवर्सिबल प्रोसेस बोलते हैं, ठीक है, राइट। अब हम चलते हैं क्वासी स्टैटिक पर।
ठीक है। तो अगर आप इस वर्ड को, ये जो वर्ड आपके सामने लिखा है, ये जो वर्ड है, इस वर्ड को अगर आप इंग्लिश के डिक्शनरी में सर्च करेंगे तो बेसिकली ये क्या है? बोला सर ये एक एडवर्ब है। एक एडवर्ब है, जैसे आप लोग जानते हैं एडवर्ब है, नाउन है, एडजेक्टिव है, तो ये क्या है? एडवर्ब है। और इस एडवर्ब को जब आपने सर्च करोगे तो इंग्लिश में ये लिखा आएगा व्हाट? बोला sir it is almost, it is almost. और हम अपनी देसी भाषा में इसको अगर सर्च करते हैं तो ऑलमोस्ट को हम लोग क्या कहते हैं? बोला sir that mean there is a लगभग। हम लोग क्या कहेंगे? That means almost का मतलब हिंदी में क्या होता है? लगभग, ठीक है, राइट, ठीक है। अब क्वासी एक एडवर्ब है जिसका हम सर्च करते हैं ऑलमोस्ट आता है, ऑलमोस्ट को अगर हिंदी में सर्च करते हैं उसका मतलब क्या होता है? लगभग। अच्छा, स्टैटिक आप सब लोग जानते हैं, स्टैटिक मेरा शेर सब जानता है। बोला sir what do you mean by the static? तो स्टैटिक का मतलब होता है क्या? बोला सर रेस्ट। क्या हो जाता है? रेस्ट। तो मैं कहना चाहूंगा अब Quasistatic Process क्या बन गई? लगभग रेस्ट, लगभग रेस्ट। रेस्ट हम लोग क्या कह देंगे? बिल्कुल ही रुकी हुई, या that means क्या कह देंगे? स्टॉप। That means लगभग रुकी हुई, लगभग रुकी हुई प्रोसेस जो है उसको हम लोग क्या कहते हैं? It is the quasi static process. तो सर लगभग रुकी हुई मतलब क्या हो गया? That means it is not rest, it is not rest, लगभग रेस्ट, लगभग रुकी हुई, रुकी नहीं है, ये चल रही है, बट कैसी चल रही है? बहुत ही स्लोली चल रही है, बहुत ही स्लोली चल रही है। उस प्रोसेस को हम लोग क्या कहते हैं? Quasistatic process. Got it? नहीं समझ में आया? हम लोग देखते हैं इसको एग्जाम्पल से। मैंने आप लोगों को बोला कि मैं आपको इसको एग्जाम्पल से समझाऊंगा, वो हम लोग यहां पर देखते हैं। डेफिनेशन आप पढ़ते आए हैं, आप देख लेना, वेरी इंपॉर्टेंट और बहुत मजा आने वाला है यहां पर, ठीक है। सपोज that हमारे पास क्या एक पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट है, राइट। इस पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट में मैंने दो डायग्राम आप लोगों को दिखाए हैं। इस डायग्राम को हम लोग बोलते हैं that means this diagram is suppose that A and this diagram is suppose that B, ठीक है। यहां पर that means दोनों में ही एक गैस भरी हुई है और जो वो गैस है that means P1 V1 T1 एक initial pressure volume and initial temperature और प्रेशर पर यहां पर है। सेम थिंग यहां पर भी है। चलो मैं यहां पर लिख देता हूं, बोला sir pressure P1 volume V1 and temperature T1, right, got it? बोला सर हाँ। अब हम लोगों ने इन दोनों में चेंजेस किया है। जो डायग्राम ए, जो मेरा डायग्राम है, ए जो मेरा डायग्राम है, इस डायग्राम में बेटा मैंने क्या किया, एक that means एक हमने क्या किया, एक 5 kg का वेट लिया और इस पिस्टन पे रख दिया। हमने 5 kg का वेट लिया, इस पिस्टन पे हमने रख दिया। अब ऑब्वियसली बात है, जब हम बोल रहे हैं that mean there is a what, बोले sir this is the initial state. आप इसको आप बोल रहे हो that mean there is a initial state, तो इनिशियल स्टेट का मतलब that means ये एक इक्विलिब्रियम पोजीशन हो गई ना। इनिशियल स्टेट का मतलब मैं बोलना चाहता हूं that mean there is a equilibrium position हुई ना। बोले सर इक्विलिब्रियम का मतलब it is at rest, ऊपर से भी प्रेशर और फोर्स इक्वल है, नीचे से भी प्रेशर फोर्स इक्वल है। तो इसका मतलब ये ऊपर से भी फोर्स लगा हुआ है, नीचे से फोर्स लगा, दोनों क्या है, इक्वल है, इक्वल है, तो that means ये क्या है, रेस्ट है। That's why आपने बोल दिया कि sir it is at initial state. Got it? बोले सर हाँ। तो अब आप देख रहे हो कि सर इस गैस में कितना अच्छा खासा प्रेशर होगा, इस गैस में कितना अच्छा खासा प्रेशर होगा जो क्या कर रहा है, 5 किलो वेट को बैलेंस कर रहा है, राइट? बोले सर हाँ, ठीक है। एक चीज अब हमने क्या किया, दूसरे वाले डायग्राम में रखा 5 किलो वेट ही, रखा 5 किलो वेट ही, लेकिन 5 किलो वेट के एक जो 5 किलो का वेट है उसके हमने क्या कर दी, that mean there is a 100 छोटी छोटी सी प्लेट्स बना दी। That means हमने क्या किया, 100 प्लेट्स बना दी। हमने क्या किया, 100 प्लेट्स बना दी। अब 5 किलोग्राम जो 100 करेंगे तो ये कितने कितने की हो गई, बोला सर 50 ग्राम्स की एक प्लेट हो गई, 50 ग्राम्स की एक प्लेट हो गई। तो ये प्लेट है, हमने 100 प्लेट बनाई 5 किलो की और उसको क्या 50 ग्राम की प्लेट बना के हमने इसके ऊपर रख दिया। Got it? Same thing है, सेम चार्ज है, तो यहां पर पूरा 5 किलो का वेट रखा है, उसी 5 किलो के वेट को आपने क्या किया, 100 प्लेट यानी 50-50 ग्राम्स की आपने यहां पर क्या कर दी, प्लेट लगा दी। ठीक है, 50 एक के ऊपर एक के ऊपर एक, ऐसे मैंने बना नहीं सकता लेकिन मैंने थोड़ी सी प्लांट आप यहां पर रखी है। क्लियर है? अब देखते हैं, अब हम लोग बात करते हैं कि सर ये क्या है, ऊपर वाला इसका फाइनल स्टेट है, ये इसका इनिशियल स्टेट है, ये इसका फाइनल स्टेट है। क्लियर है? यही चीज मैंने आपको यहां पर डायग्राम में दिखाई है। एक ये डायग्राम हो गया, इनिशियल स्टेट और फाइनल स्टेट मैंने पहले से दिखा रखी है, इनिशियल स्टेट फाइनल स्टेट मैंने पहले से दिखा रखी है। हम बात कर रहे हैं प्रोसेस की, सर ये जो स्टेट चेंज हुआ कैसे चेंज हुआ, इसको हम लोग देखते हैं। तो सपोज that मैं सिंपली आपसे बात करता हूं कि अभी आप लोग देख रहे थे कि सर ये जो 5 kg wait को इस गैस ने बैलेंस किया हुआ है, इसका मतलब मैं बात कहूं कि बोले सर अच्छा खासा इसके अंदर प्रेशर होगा, बोले सर हाँ। अब आप क्या करते हैं, सडनली आप क्या कर लेते हैं, इस 5 किलोग्राम के बाट को उठा लेते हैं। उठा लेते हैं तो आपको क्या लगता है पिस्टन क्या करेगा, सर पिस्टन में बहुत ज्यादा प्रेशर था नीचे गैस था, ये गैस प्रेशर क्या करेगा, इस पिस्टन को क्या करेगा, एकदम ऊपर लेके जाएगा, एकदम सडन, बहुत तेज, एकदम सडन इसको ऊपर लेके जाएगा। सपोज that आपने क्या किए हो, यहां पर स्टॉपर लगा रखे हैं। सपोज that हम बोलते हैं कि हमने यहां पर स्टॉपर लगा दिए, अब ये स्टॉपर क्या करेगा, इसको ऊपर नहीं जाने देगा। ऑब्वियसली बात नहीं है, ऐसा नहीं है ऊपर बाहर निकले, तो हमने क्या लगाया, स्टॉपर लगा रखे हैं। तो ऑब्वियसली बात है क्या करेगा, मैं एक सिंपल सी बात मान के चलते हैं कि बहुत तेज प्रेशर है, स्टॉपर से टकराएगा, टकराएगा, बहुत तेज हिलेगा और बहुत तेज हिल के थोड़ी देर में क्या हो जाएगा, वो बिल्कुल रेस्ट पे यहां पर आके इकट्ठा हो जाएगा। Got it?
एकदम से फास्ट ऊपर गया, वहां से टकरा टकरा के थोड़ा सा वाइब्रेट किया, वाइब्रेट किया के वहीं पर रुक गया। हम मान के चलते हैं ऐसा ऐसा होगा, सिंपली हम लोग देखते हैं ऐसा होगा, ठीक है, क्लियर है, राइट। हाँ, अब सुनिए, अब हम चलते हैं आगे, क्लियर है। अब ये चीज हो गई, ठीक है। अब हम बात करते हैं इसमें। अब आप यहां क्या करोगे, दूसरे वाले डायग्राम में क्या होगा, आपने क्या किया, एक 50 ग्राम की प्लेट उठाई, एक 50 ग्राम की प्लेट आपने उठाई। जब 50 ग्राम की प्लेट जब आप उठाएंगे तो पिस्टन क्या करेगा, पिस्टन क्या करेगा, बोले सर पिस्टन बहुत ही स्लोली अप मूव करेगा, बहुत ही स्लोली अप मूव करेगा और रुक जाएगा। Are you getting me और नॉट? बोला सर यस। अगर 50 ग्राम की प्लेट अगर यहां पर आपसे उठाते हैं तो वो क्या करेगा, थोड़ा सा हल्का सा ऊपर मूव करेगा और रुक जाएगा। बिल्कुल है। जब रुक गया तो मैं बोलना चाहूंगा आपको एक अलग स्टेट मिल गया, आपको एक अलग स्टेट मिल गया। बोला सर डेफिनेटली मुझे स्टेट मिल गया। स्टेट का मतलब अगर ये यहां पर रुक जाता है तो आपको एक वॉल्यूम भी मिलेगी, डेफिनेट वॉल्यूम भी मिल जाएगी, आप नाप सकते हैं, और आपको एक प्रेशर भी मिल जाएगा। बोलिए हाँ या ना? बोला सर हाँ। तो अगर मुझे ऐसा मिल जाता है तो मैं ऐसा कर सकता हूं, मैं ऐसा कर सकता हूं बेटा कि मैं उस स्टेट को जो 50 ग्राम की प्लेट जो आई थी उसको हटाने के बाद मुझे एक स्टेट मिला, उसको मैं यहां पर प्लॉट कर सकता हूं। बोले सर डेफिनेटली प्लॉट करते हैं क्योंकि हमारे पास प्रेशर भी है और टेम्परेचर भी है, राइट। अगेन मैं क्या करता हूं, फिर से अगेन एक 50 ग्राम की प्लेट उठाता हूं, फिर से क्या होगा, बोला सर फिर से वही ऑपरेशन रिपीट होगा। That mean piston क्या करेगा, थोड़ा सा ऊपर जाएगा फिर रुक जाएगा, अनदर वॉल्यूम अनदर प्रेशर मिलेगा, फिर आपको प्रेशर टेम्परेचर मिला, फिर आपने क्या कर दिया, फिर आपने उसको प्लॉट किया, फिर आप क्या करेंगे, थर्ड प्लेट उठाएंगे, थर्ड प्लेट उठाएंगे तब भी क्या होगा, सेम वही ऑपरेशन चलता रहेगा। तो ऐसे करते करते वाला गुरुदेव मुझे बहुत सारे इक्विलिब्रियम स्टेट्स यहां पर मिल जाएंगे और मेरा जो पिस्टन है वो इनिशियल पॉइंट से फाइनल पॉइंट तक पहुंच जाएगा। बोलिए हाँ या ना, बोलिए हाँ या ना? बोला सर हाँ। ये तो मैंने बहुत ज्यादा गैप बना दिया, 50 ग्राम आप समझते हो 50 ग्राम कितना सा होता है, तो 50 ग्राम और भी कम कर सकते हो, मैंने एग्जांपल के तौर पे बताया है। तो सर छोटे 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 से पॉइंट्स हम लोगों को यहाँ पर मिल जाएंगे, हम लोग क्या कर सकते हैं, उनको यहाँ पर प्लॉट कर सकते हैं। बहुत ही क्लोज, जब बहुत ही क्लोज चीजें होती हैं, अगर मैं यहां पर भी बहुत सारी क्लोज that means आप लोगों के सामने बना दूं तो आपको क्या दिखेगा, आपको क्या दिखेगा, मैं कहना चाहता हूं आपको एक लाइन दिखाई देगी, आपको दिखाई देगा कि हम सर एक लाइन ही बन रही है पूरी की पूरी। बोलो हाँ। तो अगर हम बोल देते हैं कि that means हमारे पास क्या बनी, बोले सर हमारे पास क्या बन गई, बोले सर हमारे पास क्या बन गई, एक लाइन बन गई। क्लियर है? तो आप कह दोगे एक प्रोसेस हुई, बोले सर हाँ प्रोसेस हो गई। क्लियर है? अब सेम थिंग आप वही चीज करो, सेम थिंग, आप वही चीज करो, that means क्या, वापस एक एक प्लेट फिर से रखते जाओ, वापस एक एक प्लेट फिर से रखते जाओ। तो मैं कहना चाहूंगा जब आप वापस जाओगे तो जो पॉइंट आपको मिला था, जो स्टेट पॉइंट आपको मिला था, फिर से वही स्टेट पॉइंट आपको मिलेगा। मैं कहता हूं डेफिनेटली आपको वही स्टेट पॉइंट आपको मिलेगा। ऐसे ही वापस रखते जाओगे तो प्रोसेस आपकी वहां पर अगेन फाइनल से इनिशियल स्टेट पर पहुंच जाओगे। तो जब हम लोगों ने इसको ऐसे मिलाया, जब हमने इसको देखा तो आप लोगों को दिखा कि दोनों प्रोसेस हो गई, दो प्रोसेस आपके सामने हो गई। बोले सर हाँ। तो आप मुझे बता सकते हैं इसमें से किस प्रोसेस को मैं किसको मैं क्वासिस्टैटिक बोलूंगा, बता सकते हैं? बोले सर बिल्कुल बता सकते हैं कि बोला गुरुदेव ये जो प्रोसेस है ये प्रोसेस क्या कहलाएगी, that mean there is a quasi static. ये क्या कहलाएगी, क्वासिस्टैटिक। और इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, इस प्रोसेस को क्या बोलेंगे, ये जो प्रोसेस कहलाएगी it is what, it is non quasistatic. कई बच्चे नॉन क्वासिस्टैटिक नहीं बोलते हैं, that means what, sir it is non quasistatic. Non quasistatic का मतलब it is the fast process. जैसे ही आपने 5 किलो का वेट उठाया, जैसे ही आपने 5 किलो का वेट उठाया, एकदम ये बहुत ऊपर आया, तो that means कोई भी स्टेट पॉइंट नहीं मिला, सीधा हम लोगों को फाइनल पॉइंट मिल गया। लेकिन यहां पर जैसे जैसे हमने उठाया तो पिस्टन बहुत स्लोली मूव करता रहा, स्टेट पॉइंट्स मिलते रहे, उनको वो प्लॉट करते रहे और बाद में देखा कि एक लाइन बन गई, तो हम उसको बोलेंगे that means what, बोला sir it is the quasi static process. तो I hope so आपको क्लियर हो गया होगा कि Quasistatic Process क्या होती है। वो हम बाद में देखेंगे कि reversible is equal to quasistatic क्यों, वो बाद में देखेंगे। क्वासी समझ गए? तो ये डेफिनेशन I think आप पढ़ते होंगे कि a process is carried out in a slow manner, in a very slow manner such that every point passes through the equilibrium state is known as quasi-static process, right? तो एक प्रोसेस जो बहुत ही हम कह सकते हैं वेरी स्लो, या हम लोग कह सकते हैं इनफाइनाइटली स्लो प्रोसेस, तो हम लोग कह सकते हैं that means what, बोला सर इनफाइनाइटली स्लो, बहुत ही स्लो प्रोसेस, उसको हम लोग क्या कहते हैं, Quasistatic Process बोलते हैं। क्लियर है? तो बोला हाँ सर यहां तक चीजें क्लियर हो गई, क्वासिस्टैटिक और नॉन क्वासिस्टैटिक क्या होती है, क्लियर है। अब हम बात करते हैं कि सर हमेशा एक चीज बोल दी जाती है, हमेशा एक चीज बोल दी जाती है क्या कि sir reversible is equals to quasi-static. Reversible is equals to quasi-static बोल दी जाती है कि अगर प्रोसेस रिवर्सिबल है तो it has to be quasi-static। ऐसा क्यों? देखो, अगर मैं आपको यहां पर बोलता हूं, अगर मैं आपको यहां पर बोलता हूं तो कहते हैं कि वेरी स्लो। अब देखो यहां पर आप एक सीधी सी मैं बात करूंगा कि अगर हम लोग यहां पर क्या कर रहे हैं, बहुत ही फास्ट यहां से जा रहे हैं, बहुत ही फास्ट यहां से जा रहे हैं। जब बहुत ही फास्ट हम लोग यहां से जा रहे हैं तो आप क्या करोगे, that means मैं कहना चाहता हूं that time friction थोड़ा ज्यादा होगा। लाइक फ्रिक्शन हुआ, फ्रिक्शन हुआ तो that means हम लोग क्या कह देंगे कि that mean there is a loss हो रहा है, राइट। बोला हाँ। अब अगर यही जो प्रोसेस है, मैं एक एग्जांपल के तौर पर बता रहा हूं, यही जो प्रोसेस है उसको आप वेरी स्लो करो, लाइक this. ये तो मैं फिर भी थोड़ा फास्ट कर रहा हूं, वेरी स्लो। कुछ लगा, फील हो रहा है, कुछ फील हो रहा है? बोला सर बिल्कुल भी कुछ फील नहीं हो रहा। तो कहने का मतलब क्या हुआ, जब चीजें फास्ट होती हैं वहां पर लॉसेस ज्यादा होते हैं। अगर लॉसेस ज्यादा होते हैं तो इसका मतलब वो प्रोसेस कभी भी रिवर्सिबल नहीं हो सकती। लेकिन जब प्रोसेस स्लो होती है, जब प्रोसेस स्लो होती है लाइक क्वासी स्टैटिक, जब प्रोसेस स्लो होती है तो मैं क्या कहूंगा, तो कहूंगा फ्रिक्शन नहीं होगा, फ्रिक्शन नहीं होगा। बोला सर फ्रिक्शन होगा। कई बच्चे कहते हैं सर स्लो ले लो, फ्रिक्शन तो वहां भी हो रहा है। लेकिन मैं बोलूंगा बेटा it can neglected और not, we can neglect, that means a small friction as compared to this much friction we can neglect ना। बोला सर बिल्कुल कर सकते हैं। तो it is not the reversible, भाई क्वासिस्टैटिक में फ्रिक्शन है, फ्रिक्शन है तो that means वो इरिवर्सिबल प्रोसेस है। लेकिन बोला गुरुदेव यहां पर जो क्या है, जब वेरी स्मॉल है, जब वेरी स्मॉल है तो we can neglect, हम लोग उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं। तो that's why हम लोग क्या बोल देंगे, quasistatic, that means what quasistatic is, इसलिए हम लोग क्या बोल देते हैं, बोला sir reversible is what, reversible is quasistatic. इसलिए हम लोग क्या बोल देते हैं, reversible is quasistatic. Though the friction is here but we can neglect that friction, so reversible process is the quasi-static process.
बेसिकली आप लोग जानते हैं कि रिवर्सिबल नाम की कोई प्रोसेस नहीं होती है। Reversible process is the ideal process, but we can assume ना, we can assume sir this much friction we can neglect, तो उसको नेग्लेक्ट कर सकते हैं, तो that's why हम रिवर्सिबल प्रोसेस मान भी सकते हैं। तो इसीलिए बोला गया कि भाई रिवर्सिबल प्रोसेस आइडियल प्रोसेस होती ही नहीं है, लेकिन फिर भी हम लोगों को वो एनालिसिस करनी है, हम लोगों को पढ़ना है। क्यों? क्योंकि सर तो उसको प्रोसेस को रिवर्सिबल कैसे बनाए? आप क्या करो, थोड़ा सा फ्रिक्शन है उसको नेग्लेक्ट कर दो, प्रोसेस अपने आप रिवर्सिबल हो जाएगी। तो that's why यहां पर हमने देखा कि सर बहुत स्मॉल फ्रिक्शन है as compare to this, as compare to this, इसलिए हम इसको क्या बोलेंगे, it is non quasistatic और this is the quasistatic, और reversible is the quasistatic. Got it मेरे बच्चे? बोले सर राइट। अब आओ तुम यहां पर, अब आओ तुम यहां पर, ये लास्ट है, थोड़ा सा वीडियो बड़ा बन गया, लेकिन that means it is the very feeling के साथ आपको क्वासिस्टैटिक बताया कि क्या होता है क्वासिस्टैटिक। चलो बताओ, all reversible process are quasistatic process, और reversible process are quasistatic, true और फॉल्स? तो सब लोग कहेंगे कि बोले सर अभी तो चिल्ला चिल्ला के आप बोल रहे थे ट्रू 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 कि रिवर्सिबल है तो क्वासिस्टैटिक होना पड़ेगा उसको, राइट, क्लियर है, ट्रू। नेक्स्ट पढ़ो, सेकंड स्टेटमेंट पढ़ते हैं, all quasistatic process are reversible process. सारी की सारी क्वासिस्टैटिक रिवर्सिबल होती हैं, सारी की सारी क्वासिस्टैटिक रिवर्सिबल होती हैं। बोला गुरुदेव घनघोर गलत है, ये तो घनघोर गलत है, सारी की सारी क्वासिस्टैटिक रिवर्सिबल नहीं होती। सारी रिवर्सिबल क्वासिस्टैटिक होंगी बट सारी क्वासिस्टैटिक रिवर्सिबल नहीं होंगी। तो सर कौन सी क्वासिस्टैटिक रिवर्सिबल होगी, कौन सी क्वासिस्टैटिक? तो यहां पर लिखेंगे आप कि frictionless quasistatic process is reversible process. क्या बोलेंगे? Frictionless quasistatic process is reversible process. तो होप सो मेरे बच्चा आप लोग बहुत अच्छे से डिफाइन, that means आपको क्लियर हो गया होगा कि सर क्वासिस्टैटिक प्रोसेस क्या होती है, क्यों रिवर्सिबल को क्वासिस्टैटिक बोला जाता है, एग्जाम्पल के, लाइव एग्जाम्पल के साथ आप मैंने आप लोगों को यहां पर बताया। तो आज के लिए मैं इतना ही रखता हूं, मिलता हूं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राम राम, नमस्कार।